लेडी तेरा कमजोर बहुत होती है इमिनिटी वीक है शतावर चोन ये साब बहिलाओं को देना चाहिए छोटे बच्चों को भी दो शतावर जो है ये दो तरह का होता है एक वाइट होता है पेले रंग होता हम पेले रंग वाला देते हैं जो ज़्यादा गुणकारी होता है शतावर चोन इतना जबरदस्त है शतावर चोन के बारे मैं बता रहूं सुन लो सब बहनों एक तो जिन बेटियों की ब्रेस्ट का विकास नहीं होता उनमें बड़ा डिप्रेशन रहता है क्योंकि ब्रेस्ट जब पूरी विकसीत होती है तो लेडी सुन्दर लगती है अब किसी भी महिला को बदसूरत तो दिखना नहीं है लेकिन ब्रेस्ट का विकास नहीं हो किसी किसी की चेस्ट एकदम फ्लेट होती है फिर बहुत तरह कि शादी ब्यामें भी दिक्कत आती है उनको अच्छ खुद को भी डिप्रेशन होता है कुछ लोग ने ऐसी बाते करने में हुएं पडाने में भी खयस करके लीड़िस बात किससे करें? किसी को भी पूछे, माँ को बता एंअए, दादी को पता नहीं किसे ब्रेस्ट का विकास नहीं होता तो एक तो उनको प्रनायम कर आओ इससे ब्रेश्ट का विकास होता है पांस मिनट करा दो ये मैं बहनों की बताईवी बात बता रहा हूँ जिनकी 30 साल तक की उमर में भी ब्रेश्ट का विकास नहीं हुआ उन्होंने भस्तरी का प्रणायम किया, अनुलोम बिलोम प्रणायम किया और शतावर का सेवन किया, तो जो एक आइडियल ब्रेश्ट होनी चाहिए लेडिज को वो उसको मिल जाती है, ने तो मैंने देखा बहुत बेटियां इससे डिप्रेशन में चली जाती है मैं सुन्दर नहीं लगती, मैं अच्छी नहीं लगती, मेरी ब्रेश्ट बढ़ नहीं रहे, यह मैं क्या करूँ शतावर का चूण, यह है, यह पीली शतावर है, इसका फोटो भी अमने दिया वाए इस पे शतावर चूण, सब बेटियों को और यह बच्चों की ग्रोथ भी अच्छी होती है इससे आजकल क्या करते हैं, आजकल लड़के, जवान लड़के तो प्रोटीन के पांच पांच हजार रुपे, दस दस हजार के डब्बे खरीद के लाते फिर ओं मुसल्स बनाने के चकर में उपीते रहते हैं, लड़कों को अश्वगंधा शतावर सफेद मुसली, यह मैं ताकत की दबाईयों के नाम पर कितना भ्रांती है, जैंट्स को, आपके भी घर में जैंट्स हैं, आपके पती हैं, आपके फिर बच्चे भी होते हैं, एक तो लिकोरिया दूर होता है, लिकोरिया के तीन कारण हैं, बड़े, एक तो जिन लेडिज का पेट खराब रहता हैं, उनको लिकोरिया होता है, आप खुद पूछलो अपने परिवार में, किसी भी बहु बेटी को पूछलो, कॉंस्टिपेशन जिनको ज्यादा होगा, उनको लिकोरिया की प्रबलम होती है, जिनको पिता रहता है, गर्मी जादा होती है, उनको लिकोरिया होता है, और तीसरा किसी किसी को जेनेटिकली होता है, फिर आजकल बच्चे बहुत जादा असलील चीजे देखते हैं, उससे भी हो जाता है, वो अलग बात है, शतावर, एक तो यह यह किसी भी कारण से लिकोरिया है उसको ठीक करेगा ब्रेश्ट का विकास करेगा शादी विवाह के बाद स्तनों में दूद पूरा नहीं आता है देखो पुरानी माताएं भी यहां पर बैठी है जिनकी 50-60-70 साल की उमर है और नई बेटी हैं भी बैठी है पहले माताओं को दूद पूरा होता था बच्चे बड़े उनके स्वस्थ हुआ करते थे मा का दूद बच्चा एक साल जेड़ साल तक पीता था आज कल वाली बहु ऐसी होगी उसका बच्चा भूखा मर है क्यों उसको ब्रेस्ट में दूद ही नहीं है यह ब्रेस्ट में दूद भी आता इससे शतावर यह तो आजमाई वी चीज़ है यह पूरी क्लिनिकली ट्रायल करते हैं रिसर्च करते हैं यह आजमाई वी चीज़ ह देखो जिन बेहनों को स्तनों में दूद नहीं आता किसी को भी बता देना शतावर और दूसरा जीरा जीरा को थोड़ा सा भून लेना हलका सा कड़ाई में हलका सा फिर उसका पाउडर कर लेना तीन ग्राम शतावर का चोन दो ग्राम जीरा बस कितना बोला तीन से पांच ग्राम मैक्जीमम इसे ज़्यादा डाइजेस्ट नहीं होता है तीन से पांच ग्राम शतावर चोड़ दो ग्राम जीरा सुबह शाम दूद को साथ पिला दो मैंने कितनी बेहन बेटियों पर ये प्रियोग किया